हेलो गाइस, LEON VLOGS में फिर से आपका स्वागत करते हैं। कैसे हैं आप लोग? हम लोग अच्छे हैं, आशा करते हैं आप लोग भी अच्छे होंगे। गाइस ये देखिए हम लोग आज रकोई बना रहे हैं, ये घोंघी स्नेल, और इसकी रेसिपी बहुत अच्छी है, यमी होती है। गाइस सबसे पहले तो मैंने इसे धोया और इसे बॉयल होने के लिए रख दिया। ये जब बॉयल हो जाएगा, ये बॉयल हो जाने के बाद फिर मैं इसे छुड़ाऊंगी। ये बहुत मेहनत का काम है और ये जितना मेहनत लगते लगता है और उतना खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। इसे इसलिए बहुत गंदा है, बहुत अच्छे से धोना होता है इसे। जब तक इसका लस लस ख़त्म ना हो जाए तब तक इसको धोएं और फिर इसे अच्छे से धोने के बाद इसे थोड़ा सा फ्राई कर लीजिएगा, क्योंकि ये मैं अपना प्रोसेस बता रही हूँ, आप लोग कैसे बनाते हैं आप लोग भी कमेंट में बताइएगा। ये मेरा बेबी, मैं इसके साथ थोड़ा थोड़ा बीच बीच में खेल लेती हूँ। और मैं आ, मैंने धो लिया, मेरा कढ़ाई गर्म हो चुका है। अब मैं इसे तेल में डालूँगी और इसे तेल गर्म होने के बाद इसे फ्राई कर लूँगी, अच्छे से फ्राई कर लूँगी। फिर मैंने इसमें मसाला मैं रेडी कर रही हूँ। तब तक मसाला मैंने लिया है प्याज, लहसुन, अदरक और मिर्ची, हरी मिर्ची और जीरा और काली मिर्च। इसे मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। और मैंने एक टम, टमाटर दो तीन लिए हैं और इसे भी मैंने ग्राइंड कर लिया हुआ है। मैंने आपको दिखाया नहीं इसमें, सॉरी। और ये फ्राई हो चुका है, तब तक फ्राई हो रहा है तब तक मैं चावल को पीस लेती हूँ। चावल मैंने सिलोट में पीसा क्योंकि सिलोट में पिसा हुआ अच्छा लगता है, ग्राइंड में ग्राइंडर में अच्छा नहीं पिसता है, थोड़ा दरदरा रह जाता है, इसलिए मैंने इसे पत्थर में ही पीस लिया। गाइस मेरा ये फ्राई हो चुका है। अब मैं आगे का ये मैंने जीरा का तड़का लगाया है और लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ता, और जो मैंने ग्राइंड किया हुआ है मसाला है उससे मैं डाल के अच्छे से भून लेती हूँ। इसे बहुत अच्छे से भूनना होता है, तब तक तेल ना छोड़ दे ये मसाला। इसके बाद फिर जो अपने स्नेल मैंने फ्राई करके रखा है उसे डालूँगी। गाइस इसमें मैंने एक्स्ट्रा मसाले मैंने आ, मीट मसाला यूज़ किया एम डी एच का, और मैंने गरम मसाला यूज़ किया है, और मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है और कुछ नहीं ऐड किया है। और गाइस आप लोग अगर हमारे चैनल को देखते हैं, हमारे वीडियो को देखते हैं, अगर आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए और <laughs> सॉरी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। गाइस मेरा मसाला भून चुका है और इसे मैं गर्म पानी से थोड़ा सा ग्रेवी मतलब अच्छे से पकाऊंगी। इसके बाद फिर ये चावल का जो मैंने पेस्ट तैयार किया है इसे डालूंगी। इसे ठंडे पानी से पहले पूरा घोल लेना है और इसे थोड़े थोड़े करके डालना है, एक बार में नहीं डालना है, नहीं तो फिर ये पूरा लम्स बन जाएगा। थोड़ा थोड़ा डालना है और इसको चलाते रहना है। और बाद में मैंने इसे ये जब इसमें उबाल आ जाए, इसको तब तक जब तक उबाल ना आए तब तक चलाते ही रहना है। और ये मेरा बन के रेडी हो गया है गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, अब हम लोग खाते हैं। Bye bye guys.